साथियें हम तो ये सभी जानते हैं कि सर्दियों में साइबिरियन पक्षी भारत आते हैं और आपको ये पता है कि उन्ने से पहले ये कितनी तैयारी करते हैं और प्रकेद भी इनका कैसे साथ देती हैं आये जानते हैं रसिया के उत्पर में बसा साइवेरिया जहां का ताप़ाण माइनस 40 डिग्री से भी नीचे रहता है यहां का 13 मीलियन इसकुाइर किलोमीटर का एरिया सर्डियों में बर्फ से ठका रहता है यहां पर इनसानों को गुजारा तो हो जाता है लेकिन पक्चियों का गुजारे हाँ पर संभव नहीं है यही वज़ा है कि हरवर्स लाखों साइबेरियन पक्ची भारत की और रुख कर देते हैं जिसमें सबसे अनुखा पक्ची है साइबेरियन क्रेन आईए जानते हैं इसके कुछ इमेजिन फैक्ट के बारे में साइबेरियन क्रेन एक ऐसा पक्ची है जिसे लार्जस्ट माइगरेट बर्ड कहा जाता है अक्टूबर से मार्च के महीने में साइबेरिया के ठंड से बचने के लिए भरत पुर राजस्थान आते हैं और यहीं पर रहते हैं अच्छी लगभग चार हजार किलो मेटर की दूरी तक करके यहां पर आते हैं फिर मार्च अप्रायर के बाद फिर दुबारा से चार हजार किलो मेटर की दूरी तकर साइबेरिया वापस लोट जाते हैं साथ हिएं आपको आपको तो Google मैप के जरूरत पढ़ते हैं लेकिन हमें ये नहीं पता इनके पास कौन सा Google मैप है क्योंकि इनके बारे में यह पताए जाता है यह हमेशा एक ही Loop को फालो करते हैं रास्ते में कहां कहां रुखना है वो भी इन का तैह है और लगभग ये 200 सालों से ऐसा चला आ रहा है रास्ते में पाकिस्तान रुकते हैं, कजाकिस्तान रुकते हैं, उजबेकिस्तान रुकते हैं और रास्ते में ये तुर्किमनिस्तान भी रुकते हैं और इन देसों में कहां रुकना है ये भी इनका तैह होता है इससे भी सर्प्राइजिंग बात ये है कि जब ये भरत पुराजस्थान से वापस जाते हैं इनके अंडे तथा इनके छोटे छोटे बच्चे यहें पर छोट जाते हैं लेकिन जब भी उनने के लाइक हो जाते हैं तो बच्चे बगएर किना किसी सहारी के या बगएर किसी सहयोग के उसी रूट से उड़ते हुए जाकर साइबेरिया पहुँच जाते हैं हैना असरजने बात एक छोटा सा बच्चा जिससे ये भी नहीं पता कि साइबेरिया कहा है उसमें कौन सी ऐसी कम्यूनिकेशन है, कौन सी ऐसी वेबलेंथ है या फिर कौन सी ऐसी डारेक्शन है जो इसको ये बताती है या उसको समझाती है कि ये इसी रास्ती को फालू करना है जिससे ये पच्ची दुबारा साइबेरिया पहुच जाते हैं